So hi friends, welcome to YouTube channel. Friends, Waaree energy ipo की Listing Day strategy मैंने आप लोगों के लिए तैयार कर ली है, यानी कि जिनको ipo अलॉट हो गया है वो यहाँ पर लिस्टिंग वाले दिन क्या प्लानिंग कर सकते हैं, इस ipo को उनको hold करना चाहिए या sell करना चाहिए, जिनको अलॉटमेंट नहीं मिला है वो किस प्राइस लेवल के ऊपर यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस ipo के अंदर जिनको अलॉटमेंट मिला है सबसे पहले उनको मैं कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहूँगा, क्योंकि एक बहुत अच्छे ipo के अंदर आपको यहाँ पर अलॉटमेंट मिला है। अब अलॉटमेंट मिलना नहीं मिलना डिपेंड करता है आपके लक के ऊपर, लेकिन अलॉटमेंट मिलने के बाद में उसको hold करना है, sell करना है, क्या करना है उसके साथ में, ये सब चीज़ें डिपेंड करती है आपकी strategy के ऊपर। तो वही strategy मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने सिक्स लोट लगाए थे, यानी छः एप्लीकेशन लगाई थी, जिसमें से मुझे जीरो के अंदर अलॉटमेंट मिला, यानी मुझे इस ipo के अंदर अलॉटमेंट मिला ही नहीं है। जबकि मुझे ये उम्मीद थी कि यार एक या दो तो यहाँ पर मुझे लगेगी, लेकिन नहीं लगी। लेकिन कोई बात नहीं, ये सब लक का लक के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको कितने लोट आप लोगों ने लगाए हैं, कितने लोट के अंदर आपको अलॉटमेंट मिला है, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपने थर्ड पार्टी से भी अप्लाई किया है तो भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अब बात कर लेते हैं Listing डेट की। देखिए काम काम की बात करेंगे, Listing डेट की बात करें यहाँ पर तो मंडे 28 अक्टूबर को लिस्टिंग होने वाली है, ये डेट आपको ध्यान में रखनी है। तो आपके डीमेट अकाउंट में, चाहे आपका कोई सा भी डीमेट अकाउंट हो, उसके अंदर नाइन ए एम से पहले जितने भी शेयर्स है इसके अंदर, चाहे अगर आपको रिटेल में मिले हैं तो नो शेयर, और अगर आपको एच एन आई के अंदर मिले हैं तो वन थर्टी फाइव शेयर्स, ये शेयर आपके नाइन ए एम से पहले पहले आपके डीमेट अकाउंट के अंदर आ जाएंगे। आप उनको चेक कर लेना। डीमेट अकाउंट में आने के बाद में आपको सबसे पहला काम क्या करना है, अगर आप sell करो या नहीं करो, आप sell करो या नहीं करो, आप अपने अकाउंट में डी डी पी आई अगर आपने एक्टिवेट नहीं कर रखा है तो आपको अपनी होल्डिंग्स को एक बार वेरीफाई जरूर से कर लेना। वेरीफाई क्यों करते हैं? वेरीफाई इसलिए करते हैं, कई बार हम जब sell करने जाते हैं तो हमको वहाँ पर टी पिन डालना होता है, और टी पिन डालने के टाइम पर हम या तो टी पिन भूल जाते हैं या उसको फॉरगेट करने में बहुत ज़्यादा टाइम हमारा वेस्ट हो जाता है। इसलिए आप पहले से ही सुबह टी, टी पिन डाल के अपनी होल्डिंग्स को एक बार वेरीफाई कर लेना। sell करो या मत करो वो अलग मैटर है। वैसे मैं आपको कोई भी रिकमेंडेशन नहीं दे रहा आपको कि आपको sell करना है या बाय करना है, यहाँ पे केवल एक एजुकेशनल वीडियो है, ठीक है। अब आपने टी पिन डाल के वेरीफाई कर लिया है। अब देखिए मार्केट में टाइमिंग क्या है लिस्टिंग की, तो pre open market, pre open market का जो टाइमिंग है वो है नाइन से लेकर सुबह नाइन ए एम से लेकर नाइन फोर्टी फाइव ए एम के बीच का प्री ओपन मार्केट का टाइम है। आप जो बिड लगाओगे नाइन से लेकर नाइन थर्टी के बीच में, वो यहाँ पर कभी भी नाइन थर्टी से लेकर नाइन फोर्टी फाइव के बीच में कभी भी यहाँ पर एग्जीक्यूट हो सकती है। और फाइनल प्राइस कभी भी यहाँ पर कभी भी 15 मिनट के अंदर कभी भी फाइनल प्राइस निकल के आ सकती है 945 पर। तो जो 945 पे प्राइस निकल के आएगी प्री ओपन मार्केट में, वही इसकी फाइनल प्राइस होने वाली है, वो इसकी listing price होने वाली है। और जो कि 10 बजे शार्प 10 बजे बी एस ई और एन एस ई दोनों के ऊपर आप यहाँ पर ट्रेड करते हुए देखोगे इसकी प्राइस को सुबह 10 बजे। इसके बारे में डिटेल और बताऊंगा मैं आगे, आप जुड़े रहिए। ज़्यादा इसमें अभी आपको ऐसा नहीं है कि यार ये क्या बता दिया, आगे सारी चीज़ें आपको मैं क्लियर करने वाला हूँ।
अब देखो ipo प्राइस क्या है इसकी, 1503 इसकी ipo प्राइस है। करंट ग्रे मार्केट है 1375 का। तो करंट ग्रे मार्केट के को अगर हम ipo प्राइस के अंदर ऐड कर देते हैं तो हमारी फाइनल प्राइस निकल के आती है 2878, अभी फाइनल प्राइस निकल के आती है। अभी मार्केट का सेंटीमेंट क्या है ये सब कुछ डिपेंड करता है ipo, ipo की लिस्टिंग पर। जब भी कोई ipo की लिस्टिंग होती है इसमें मार्केट की सेंटीमेंट क्या है वो सब कुछ अब मार्केट के सेंटीमेंट का ipo की लिस्टिंग पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। अभी मार्केट है फियर जोन के अंदर। फियर जोन के अंदर इसलिए क्योंकि अभी यहाँ पर एफ आई आई बहुत तगड़ी यहाँ पर सेलिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर गिरावट है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कि भैया जो मार्केट है ना एक्सट्रीमली यहाँ पर फियर जोन के अंदर है। निफ्टी भी देखेंगे zero point seven seven percent down है, निफ्टी लार्ज के भी डाउन है। आप देखेंगे सारे जो सेंसेक्स हैं, निफ्टी हो गया और सेंसेक्स हो गया, मिड कैप, लार्ज कैप, सभी यहाँ पर लगभग वन परसेंट टू परसेंट तक की सभी के अंदर यहाँ पर गिरावट है। तो मार्केट यहाँ पर एक्सट्रीमली फियर जोन के अंदर है और मंडे को भी ये फियर जोन में रह सकता है। ठीक है, तो अब आपको क्या strategy फॉलो करनी है ये आपके लिए जानना जरूरी है। तो इस, इसका फर्क देखिए आप, इसी का इफेक्ट देख लीजिए सबसे पहले यहाँ पे कि भाई जो इसका जो ग्रे मार्केट यहाँ पर one five, one five six zero का पहुँच गया था वन हंड्रेड थ्री के परसेंट पर, वो यहाँ पर नाइन्टी वन परसेंट पर आ गया है thirty one three seven five के प्राइस के ऊपर। तो ग्रे मार्केट में तो आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं कि कितना इफेक्ट आया यहाँ पर फियर जोन का मार्केट का। ठीक है, तो इसका इफेक्ट लिस्टिंग पर भी पड़ेगा, आगे मैं आपको और समझाने वाला हूँ। अब देखो भाई यहाँ पर आपको क्या strategy फॉलो करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इन्वेस्टर जो है मार्केट में तीन तरह के होते हैं। तीन तरह के मार्केट में इन्वेस्टर होते हैं। एक तो होता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर, दूसरा है यहाँ पर मीडियम टर्म इन्वेस्टर, तीसरा यहाँ पर long term investor. Short term investor कौन से, जिन्होंने लिस्टिंग गेन के हिसाब से पैसा लगाया कि भैया लिस्टिंग पर मुझे तेरह हज़ार मिले या दस हज़ार मिले, मुझे प्रॉफिट लेके निकलना है। तो भैया उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है यहाँ पर, मैक्सिमाइज इमीडिएट गेन्स, कि इमीडिएटली उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिले और वो निकल जाए। ठीक है, तो आप इनमें से किसी न किसी कैटेगरी के अंदर यहाँ पर जरूर होंगे। तो तो आपका एक्शन प्लान क्या हो सकता है, consider booking profits if the stock list closer to about two seven eight. अगर 2878 या उसके ऊपर यहाँ पर लिस्टिंग होती है तो भैया आप यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर और आपने केवल लिस्टिंग गेन के हिसाब से पैसा लगाया है। तो जो भी आपको प्रॉफिट मिले, चाहे बारह हज़ार का मिले चाहे ग्यारह का मिले, आप अपना प्रॉफिट बुकिंग करके यहाँ से एग्जिट हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर use a trailing stop loss to protect profit in case of volatility. लेकिन मार्केट में अगर बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी रहती है तो भैया आपको यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस काम में लेना होगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होता है कि अगर जैसे जैसे स्टॉक की प्राइस बढ़ती जाती है वैसे वैसे हमारे एसएल को भी यहाँ पर हम अपडेट करते जाते हैं। ठीक है, तो इससे क्या होता है कि हमारा जो प्रॉफिट है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको जनरेट होता हुआ देखने को मिलेगा। अब देखिए दूसरी कैटेगरी के जो इन्वेस्टर है वो यहाँ पर है मीडियम टर्म इन्वेस्टर, जो कि एक महीने से लेकर छः महीने या बारह मंथ तक यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं। इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, इनका ऑब्जेक्टिव है achieve returns above listing price while managing market risk. यानी इनका यह है कि यार जो लिस्टिंग प्राइस हुई है ना उससे थोड़ा ऊपर और मिल जाए, जैसे अट्ठाईस सौ अठहत्तर की प्राइस के ऊपर हो सकता है लिस्टिंग हो जाए, तो ये चाहते हैं कि यार पैंतीस सौ रुपये पर मुझे प्रॉफिट पैंतीस रुपये पहुँच जाए, मैं अपना प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाऊँगा। तीन हज़ार पहुँच जाए, मैं यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाऊँगा। तो ये इनका टारगेट होता है। तो आपका एक्शन प्लान यहाँ पर क्या हो सकता है? आपका एक्शन प्लान ये होता है कि भैया अगर मार्केट के अंदर वोलेटिलिटी है और स्टॉक प्राइस कंटिन्यूसली डाउन जा रही है तो आपको इस केस के अंदर आपको होल्ड करना होता है। अगर डाउन जा रहा है मार्केट तो आपको इस केस के अंदर होल्ड करना होता है। अगर मार्केट के अंदर स्टेबिलिटी बनी हुई है, मार्केट स्टेबल है और ipo प्राइस ऊपर जा रही है तो आपको यहाँ पर एक बार में पूरी क्वांटिटी सेल ना करके थोड़ी थोड़ी करके क्वांटिटी आपको सेल करनी होती है। ऐसे करके आपका जो टारगेट है, जो ipo प्राइस से ऊपर का प्रॉफिट बुकिंग करने का, वो टारगेट आपका अचीव हो सकता है। तो होल्ड करने का मतलब है कि अगर आप होल्ड करेंगे तो आपको कम से कम वन से लेकर ट्वेल्व मंथ या सिक्स मंथ तक आपको होल्ड करना पड़ेगा, जब तक आपका टारगेट यहाँ पर अचीव नहीं हो जाता। अब बात कर लेते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की। तो भैया लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होते हैं जो कम से कम दो से तीन साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं, वो होते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर। इनका ऑब्जेक्टिव होता है कि भैया कोई भी स्टॉक जो है इनके पोर्टफोलियो में रहना चाहिए। तो यहाँ ये जो स्टॉक है वो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर का है, तो इनको यहाँ पर होल्ड करना चाहिए। तो यहाँ पर मार्केट में चाहे कितना भी वॉलेटिलिटी हो, मार्केट में कितना भी फियर हो, इनका कोई इफेक्ट इनके ऊपर नहीं होता है। तो ये यहाँ पर इन इस स्टॉक को यहाँ पर लॉन्ग टर्म के हिसाब से यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं। और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि जिस कंपनी में आप लॉन्ग टर्म आप इन्वेस्ट करते हो वो कंपनी कैसी है, उसके फंडामेंटल यहाँ पर कैसे हैं। तो भैया waaree energies का तो आपने ग्रे मार्केट में डिमांड देखा होगा, उसे तो पता लग ही गया होगा कि कंपनी यहाँ पर कैसी है। कंपनी आप देखिए उन्नीस सौ नब्बे के अंदर कंपनी स्टेब्लिश हुई थी, पुरानी कंपनी है, सोलर के सोलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो आने वाला टाइम जो है एनर्जी का वैसे टाइम रहने वाला है, तो इसका फ्यूचर वैसे ब्राइट है। अगर हम इसका प्रॉफिट देखते हैं तो देखिए प्रॉफिट के अंदर आप बाईस में आप प्रॉफिट देखिए, तेईस में प्रॉफिट देखिए और चौबीस में प्रॉफिट देखिए, कैसे यहाँ पे कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट अर्न कर रही है। तो भाई मैं तो यही बोलूँगा कि जो अगर आप यहाँ पर चाहे मीडियम टर्म इन्वेस्टर हो चाहे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, सबसे पहले आपको अगर इसकी लिस्टिंग के बाद में आपकी डिजायर्ड प्राइस के ऊपर लिस्टिंग नहीं होती है, जो प्राइस आपने सोच रखी है, यानी कि लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास अगर लिस्टिंग नहीं होती है, तो मेरे हिसाब से होल्ड करना सबसे बेस्ट डिसीजन हो सकता है। बाकी अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो प्रॉफिट बुकिंग करके आप निकल सकते हो। तो ये स्ट्रेटेजी आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए भाई यहाँ पर क्या है कि अभी मार्केट जो है फियरफुल जोन के अंदर है, तो यहाँ पर थोड़ा रिस्क हो सकता है, तो रिस्क को आपको मैनेज करके चलना है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि भैया मैं क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करने वाला हूँ। तो देखो मैं यहाँ पर जो टू एट सेवन एट की प्राइस है, स्टार्टिंग में हो सकता है कि यहाँ पर प्रेशर बनाया जाए, price two eight seven eight जो हम बता रहे हैं, हो सकता है उसके नीचे की तरफ अगर लिस्टिंग होती है छब्बीस सौ रुपये पर या पच्चीस सौ रुपये पर अगर आ जाता है, तो मैं डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के हिसाब से यहाँ पर इसके अंदर एंट्री लेने वाला हूँ। अब मैं आपको बता देता हूँ भाई, जिस दिन लिस्टिंग होगी ना उस दिन उस दिन मैं सुबह आठ बजे आप लोगों के सामने लाइव आ जाऊँगा, ठीक है। सुबह आठ बजे टाइम नोट कर लो, सुबह आठ बजे एट ए एम का टाइम है। यहाँ पर मैं जो प्री ओपन मार्केट स्टार्ट होगा सुबह नौ बजे, तब से मैं आपके सामने लाइव रहूँगा बारह बजे तक के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी कैंडल्स बनेगी तो मेरा जो इंडिकेटर है ipo इंडिकेटर, ये मुझे बेस्ट सजेशन देता है कि भैया अब जो है स्टॉक की प्राइस ऊपर जाने वाली है, नीचे जाने वाली है। तो भाई अगर ये जो रेड जो लाइन आप देख रहे हो, जो मैं इसको मैं प्राइस ipo प्राइस इंडिकेटर बोलता हूँ, अगर इसके नीचे कैंडल बन जाती है ना तो कंटिन्यूसली फॉल आता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बजाज हाउसिंग फाइनेंस ipo के अंदर एक कैंडल जैसे ही इस लाइन के नीचे बनी, सारी कैंडल इसके नीचे की तरफ यहाँ पर फॉल होती हुई दिखाई दे रही है। अगर कोई कैंडल इसके ऊपर की तरफ बन जाती है यहाँ पर, ठीक है, ऊपर के लेवल पर बन जाती तो यहाँ पर प्राइस ऊपर जाने के अच्छे खासे चांसेस थे। तो ये सारी चीज़ें अभी बताना मुश्किल रहेगा, लेकिन लाइव मार्केट में मैं आप लोगों के साथ में जुड़ा रहूँगा, तो मैं वहाँ पर आपको पूरा चार्ट ओपन कर लूँगा। चार्ट ओपन करने के बाद सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि भैया प्री ओपन मार्केट के अंदर क्या प्राइस चल रही है, कैसे आपको सेल का ऑर्डर लगा सकते हैं, कैसे आप बाय का ऑर्डर लगा सकते हैं, वॉल्यूम क्या आ रहा है, बाय का वॉल्यूम ज़्यादा आ रहा है, सेल का वॉल्यूम ज़्यादा आ रहा है। तो भाई आप लोग एक काम कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस करके रख लो, ताकि जब मैं यहाँ पर इसकी लिस्टिंग है सुबह, इसकी लिस्टिंग है 28 तारीख को, तो सुबह 8 बजे लाइव आऊँ मैं तो आप लोगों से कनेक्ट हो पाऊंगा और मैं यहाँ पर ये चार्ट ओपन कर लूँगा। शुरू की 10 कैंडल मुझे यहाँ पर स्टार्टिंग की 10 कैंडल, 10 कैंडल जो बनेगी, 1 2 3 4 5 10 कैंडल जो बनेगी वो मुझे मार्केट की डायरेक्शन बता देगी कि भैया इस स्टॉक को आपको होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए। सारी स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों के साथ में लाइव आके शेयर कर दूंगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करके रख लो, ताकि मैं यहाँ पर 28 को सुबह 8 बजे लाइव आऊँ तो आप लोगों से कनेक्ट हो पाऊंगा और कोई भी आपकी क्यूरीज है तो मैं लाइव आके आपकी क्यूरी का सोल्यूशन प्रोवाइड करूंगा। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। Thanks for watching.